नमबर वान इस दुनिया का जो पहला स्टॉक एक्सचेंज मार्केट था और 16-2 पे स्टार्ट हुआ था उसका नाम था एमस्टरडम स्टॉक एक्सचेंज तो आज से 400 सर पहले भी लोग स्टॉक को खाड़े दे रहे थे और बेचा करते थे नमबर टू अगर आप कहें भी शार्ट और टीशर्ट पाड़ा है तो आप एक बार नाटिस करेंगे कि शार्ट की जो पॉकेट है वो हमेशा लेव साइट में ही रहता है इस पॉकेट को लेव साइट में दिया जाता है क्यूंकि मोस्ट अब दे पीपल राइट है और लेव स इस साइट में पॉकेट र сдел से राइट हम से इस पोकेट को एकस रथे वे बहुती ऊजी और फोलन होता है इसी वादों से शार्ट की जफोंच है वह हरा लेव साइट में होता है नमबर थी इस जुनिया पे पाणि को ही सब से ज़्यादा इस्तिमाल किया जाता है पानी के बाद सबसे ज़्यादा सेम को इस्तिमाल कारा जाता है Number four हम इन्सवर्ड पानी के अंदर ज्वास ज्यादा दो मिड्ड तक ही सास को रोख सकते है क्योंकि हम कोई reflect नहीं है फिर भी कोकोडाइल पानी के अंदर दो घंटे तक आपने सास को रोख सकता है नमबर फाइब क्या आपको पाता है चोकलेट खाने से आपका दाद साफेद होता है पर जब भी हम चोकलेट खाते हैं आमारे दाद ब्राउन हो जाता है यदि आप रोज मील्ड चोकलेट खाते हो तो आपका दाथ कामजोर होगा पारण तो आपका दाथ साफ़ेद होगा अगर है कप्ड़े धुने की सावन से नहाओगे तो क्या होगा सहथ आपके मन में यह प्रश्ने जरूर आएगा जो कप्ड़े धुने का सावन है ना वो नॉर्मल सेवन के कंपरिजन में बहुत ज़्यदा राफ होता है और इससे बहुत सरा प्राब्लेम भी होता है क्यूंकि जो कप्ड़े धुने वारा सावन है ना वो ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होता वो बहुत राफ होता है इसी लिए वो कप्रेजोनागारा सावान हमारी स्किन के लिए अच्छा नहीं है नमबर सेवन एक सार्विक के अनुसार जो लोग रेगुलर गेम करते हैं वो रियल लाइब डिसिशन बहुत ज्यादा फास्ट ले सकते है नमबर एट एंड्रुएट एजो नाम है यह दरासल एपल कमपनेरे राखा था असलमें इसका नाम था एंडी रूबी तो कि एक अद्रमी का नाम है जब एपल में थे तब उनकी टीम ने उसको एंड़ रूपी के जगा एंड्रुएट नाम दिया था फिर उसने एपल कंपणी को छोड़ कर गूगल कंपणी जॉइन किया एंड ओ एक मूबाइल बानाया जिसका नाम दिया एंडुएट नमबर नाइन हम लोग जो बादम खाते हैं वह असल में बीज होता है लोगों को इसके बारे में ज्यादा पाता नहीं है लोगों ने इसको नाट समझना शुरू कर दिया परन्त सास्त और है नमबर टेन बहुत सरे लोग के करता है फोन को चार्जिंग पर रखके ही बात करता है एक काम बिलकुल भी नहीं करना चाहिए जब हम फोन पर बात करते है तब फोन से रेडियेशन निकलते है परन्त ये रेडियेशन उतने भी ज्यादा नहीं होते है जब फोन काम चार्जिंग होता है तब ज्यादा रेडियेशन फोन से निकलता है और आप जब काम चार्जिंग पर फोन को चार्ज करेंगे तब फो जादा बढ़ जाएंगा उस चार्जिंग के सामाई यदि आप फोन पर बात करते हो तो वो जो रेडियेशन है वो आपके हिल्थ के लिए फायदे मन्थ में ही है उसके साथ फोन हीट आफ होगा और आपकी स्किन टर बुरा असर होगा कई जैसे कंपारे का फोन बहुत जदा हीट आफ होने के बाज़े से फोन ब्लास्ट भी हो सकता है तो आप लोग कोशिश करेंगे की फोन को जितनी हो सेगे चार्ज पे रखकर बा होगा नामबर 11 अगर आपके दिन में एक बर भी ट्राफिक पॉलिस के हाथ से फाइन लग जाता है तो आपके दिन में दूसरी बर फाइन लगने का चांस बहुत कम है सेगें बली फाइन को माफ किया जा सकता है लेकिन आप कोई बारा क्राइम करते हो तो ओ बात अलग है न किवर मॉंस्टर शो है एक शो आप लोग जरूर देखा होगा इस शो को बंद करना पारा इसकी बाजा कोई कॉंट्रो वर्सी नहीं उनको माचली ही नहीं मिल लाइती इस शो के जो माचली वारा थे जेरी में वेट ने सबी बढ़ी माचले को पकर लिया था इसी बाजा से इस शो के पास कोई कॉंटेंड ही नहीं बाचा और इसी करनी शो को बंद करना पारा नामबर थार्टीन आप लोग जरूर स्नीकर्स के बारे में सोना होगा लेकिन अपके मन में जरूर प्रश्न आए गाए कि इन जूतों को क्यूं स्नीकर्स कहा जाता है नारासान ए जोते वेकुल भी आवस नहीं क्योंकि इस जूते को आसे स्दीटर को और शोल ही फंट आप से बनता है इसले जो भी इस जूते को पैंट से है वह आसानी से स्झेक आउट कर सकता है इसलिए पापन में चलता क्या पर आक जीकतार्स मतलब गाज़ा वियार डारासल यूके रोयल मैरनीस नामा के कीन ने फोर्ड एक्सकोर्ट नामो एक गारी को मात्रफ फोर्टी टु सेगंड के ही उसके इंजिन को डिप्लेस कर दिया था ओर तीन ने और इस रेकोर्ड को को आज तक कोई भी तोर नहीं सका नामबर 15 आप लोग ग्राविटी के बारे में जरू सुना होगा एक टाफी शॉपिंग है एक एक्जामबल जाजाक अगर आपका वेट 60 केजी है तो ओवेट मून पर 10 केजी होगा और सान पे आपका वेट 100680 केजी हो जाएगा नामबर 16 कोविट 19 के सामाई बहुत सारे एक्जाम बांद कर दिया गया था क्योंकि उस समय सबके मान में एक मिद था कि मास्क पैनने से जो बच्चों का वाक्षिएन लेवल है वह बहुत ज़्यादा लेकिन सच्छाई तो और है यह सर्फ कुछ भी नहीं होता और इसी मीद की वज़ा से कोविट 19 के सामाई बहुत सरे एक्जाम को बांद करना पारा कि अ कि कि कि